जब अपने भक्त की जान बचाने के लिए साई बाबा हुए 20 सड़क में प्रगट उनका असली रूप देखकर लोगों के छूटे पसीने आप देख रहे हैं साई जीवन माला वस्तो यहाँ बात है लोंगानपूर के एक छोटे से गाउं की जहाँ पर सुभम नाम का एक साई बाबा का भक्त रहा करता था वह साई बाबा का बहुत बड़ा भक्त था अर गुरुवार को कुटो को बिस्किट खिलाया करता था और वहाँ पर गरीब लोगों को भोजन करा यह देखकर साई बाबा की असीम क्रिपा उस पर होने लगी सुभम की अच्छी जगा नौकरी लग गई वहाँ पर वे अच्छा खासा कमाने लगा एक दिन रात में 11 बजे बहुत ही जोरों की बारिश होने लगी और वे अपने घर के लिए निकल गया उसे लगा कि मेरे पहु बहुत ही तेज गती से आ रहा था उस ट्रक और शुभम की बाइक की टकर होने ही वाली थी तब ही अचानक बहुत ही विशाल सरीर के साथ साई बाबा आकर खड़े हो गए ये बात खुद उस ट्रक ड्राइवर ने बताई वे बताते हैं कि कभी भी हम अगर ट्रक में ब्रेक लगाना होता है तो हम बहुत ही धीरे धीरे करके ब्रेक लगाते हैं तब जाकर हमारे ट्रक कंट्रोल में आता है लेकिन हैरानी वाली बात तो ये थी कि मैंने साई बाबा को देखकर ब्रेक नहीं लगाया फिर भी वे ट्रक अचानक से कैसे रुग गया ये बात वो ट्रक ड में रोकने की कोशिश की मैंने उस बाइक वाले शक्स को बहुत ही तेज गती से इशारा किया कि तुम तुरंट अपनी बाइक को रोको तब उसने अपने बाइक को रोका जैसे ही मैंने उस बाइक वाले को बात बताने के लिए उसके पास गया तो वहाँ पर साई बाबा नहीं जिसमें आज शायद हम दोनों नहीं बच पाते जब मैं ट्रक से आगे ही आ रहा था तभी मेरे सामने अचानक साई बाबा प्रकट हो गए और अपने ही आप ट्रक के ब्रेक लग गए यह सुनकर सुभम को खुशी भी हुई और हैरानी भी हुई सबसे पहले उसने साई बाबा का शुक्रिया किया और उस ट्रक वाले से कहा के साई बाबा मेरी रगरग में बसते हैं मैं उन्हें दिल से चाहता हूँ मैं रोजाना उनकी भक्ती करता हूँ इसलिए सायद उन्हों ने आज मेरी जान बचाने के लिए यह सभी किया यह सुनकर ट्रक ट्राइवर ने बोला मैंने कभी भगवान को नहीं देखा था और नहीं महसूस किया लेकिन शायद आपकी सची भक्ती के बज़े से ही मुझे आज साक्षाथ साई बाबा के दर्शन हो गए रट्राइवत सुभम का दन्यवाद करने लगा फिर सुभम ने बताया कि जब मैं हाईवे पर था तब मुझे महसूस हुआ कि अचारक से मेरी बाइक बहुत ही थारी हो गई है लेकिन मैंने उसे अपना भ्रम माना लेकिन आज इस बात को मैं सच मानता हूँ कि भक्ती में ही शक्ती है जिसका उधारण आज मैंने देख लिया आज से मैं भी साई बाबा को अपने दिल से मनाऊंगा और अपने सचे मन के साथ उनकी पूजार चिना करूँगा ताकि वे भी आपकी तरह मेरे साथ रहे अगर आपको हमारी ये सची घटना अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरू किजिएगा हम मिलेंगे एक और नी खास वीडियो के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद